धान की रोपाई करने से पहले या फिर रोपाई के तुरंत बाद हमें कौन सी खाद डालनी चाहिए और क्यों डालनी चाहिए? तो ये सवाल आज की डेट में हमारे हर एक किसान भाई पूछते हैं। तो किसान वीरों, इस समय हमें केवल NPK या DAP या फिर सिंगल सुपर फास्फेट इनमें से किसी भी एक खाद का हमें रोपाई करने से पहले या फिर रोपाई करने के तुरंत बाद डाल देनी चाहिए। मतलब जब हमारा खेत तैयार हो जाता है और सुहागा लगाने से पहले या फिर सुहागा लगा के खेत पूरी तरह से तैयार करके जैसे ही हम खेत से बाहर निकलते हैं तो वैसे ही हमें इन खादों की टॉप ड्रेसिंग कर देनी चाहिए, क्योंकि खेत तैयार करने के तुरंत बाद मिट्टी मुलायम होती है, पानी भी मटमैला होता है, तो जो खाद के दाने होते हैं वो मिट्टी की सतह से एक आध इंच नीचे चले जाते हैं, जिससे हमारी धान की नर्सरी को उसी समय ही आवश्यक पोषक तत्व जैसे कि नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटाश ये फिर धीरे धीरे हमारी धान की फसल को मिलने लगते हैं, जिससे बाद में हमारी फसल बहुत ही बड़े तरीके से ग्रोथ करने लगती है। मगर हमें NPK या DAP या फिर सिंगल सुपर फास्फेट खादों में क्या क्या मिलाकर डालना चाहिए और इनकी डोज क्या रखनी चाहिए, तो किसान वीरों, सबसे पहला काम हमारा ये होता है कि हमें मिट्टी की जांच करवा के ही ज़मीन के अनुसार इन खादों की डोज रखनी चाहिए, क्योंकि हमें कम से कम एक साल में एक बार सॉइल टेस्टिंग जरूर करवाना चाहिए। अगर सॉइल टेस्ट नहीं होता है तो फिर हमें रिसर्च पेपर के हिसाब से एक कॉमन डोज लेनी चाहिए। जैसे कि शुरू में धान की रोपाई के समय अगर आप DAP ले रहे हो तो 27 केजी प्रति एकड़ डोज ले सकते हो, और अगर आप SSP मतलब सिंगल सुपर फास्फेट ले रहे हो तो आपको शुरू में 75 केजी मतलब कि डेढ़ बैग सिंगल सुपर फास्फेट का लेना है। और बात आती है पोटाश की, तो रिसर्च पेपर के हिसाब से हमें एक खेत में जो एम ओ पी साठ परसेंट वाली होती है तो इसकी मात्रा में लेनी होती है 20 किलोग्राम प्रति एकड़। बाकी बात करें यूरिया की, तो इस रिसर्च पेपर में यूरिया की डोज बता रखी है कि पहले यूरिया में हमें एक बैग लेना है और दूसरी यूरिया में अगेन एक बैग लेना है। बाकी आप तीसरी या आखिरी यूरिया में आधा बैग मतलब कि 20-22 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से आप ले सकते हो। ये एक कॉमन डोज बता रखी है रिसर्च पेपर के हिसाब से, अगर आपने सॉइल टेस्टिंग नहीं करवाया है तो। तो किसान वीरों, इस तरीके से हमें फर्टिलाइज़र को मैनेज करना आना चाहिए कि रोपाई के समय हमें DAP या फिर NPK या फिर SSP डालनी चाहिए। बाकी रोपाई के 10 से 12 दिन बाद जब हमारी फसल जड़ पकड़ जाती है और फसल थोड़ी हरी हो जाती है, तब हमें यूरिया के साथ कुछ जरूरी माइक्रोन्यूट्रिएंट जैसे कि zinc, sulphur, magnesium, calcium, iron, manganese, potash, तो बाद में ये सब माइक्रोन्यूट्रिएंट देने होते हैं अपनी फसल की ग्रोथ और डेवलपमेंट बढ़ाने के लिए। और अगर ये सब जो सेकेंडरी जरूरी पोषक तत्व होते हैं ये हमने शुरू में धान की रोपाई के समय अगर दे दिए जाएं तो उस समय धान की जड़ों का विकास हो रहा होता है, तो फिर बाद में ये सब जमीन में स्टॉक पड़े रहते हैं, तो फिर इसका कोई भी इतना ज़्यादा बेनिफिट देखने को नहीं मिलता है। इसलिए किसान वीरों, फर्टिलाइजर को मैनेज करना बहुत ही जरूरी होता है। और इसकी अगली वीडियो में हम बात करेंगे कि धान रोपाई के 10 से 12 दिन बाद जब हम पहले यूरिया डालते हैं तो पहले यूरिया में हमें क्या क्या मिलाकर डालना चाहिए और इन सब की डोज क्या क्या रखनी चाहिए। तब तक के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।